Hi guys, welcome to Edu ketan. Guys, इस वीडियो में हम PALA ART AND ARCHITECTURE के बारे में बात करेंगे। यह वीडियो BPSC GS MAINS paper one के बारे में है, जिसमें से मेंस का सेक्शन वन में जो हिस्ट्री और आर्ट्स एंड कल्चर्स के बारे में पूछा जाता है, वही आर्ट्स एंड कल्चर्स के बारे में ये तीसरा वीडियो है। पहला वीडियो मैंने मौर्य पे डाल चुका हूँ, पटना कलम पे भी हो चुका है। ये तीसरा आर्ट्स एंड ARCHITECTURE मतलब PALA ARTS AND ARCHITECTURE का वीडियो है। ये art and art and architectures का जो टॉपिक होगा BPSC GS paper one section one का, वो तीनों आर्ट्स एंड आर्किटेक्चर्स का जो टॉपिक दे रखा है, पाला, मौर्य और पटना कलाम, वो तीनों कवर अप हो जाएगा। ये आज लास्ट वीडियो है। उसके बाद अगर हो सके तो मैं मधुबनी पेंटिंग और गुप्ता पे भी डाल दूँ बनाकर, वो सबसे लास्ट में करूँगा, क्योंकि मधुबनी पेंटिंग और गुप्ता के पीरियड में BPSC GS one में सवाल नहीं पूछे जाते और ना के बराबर अभी तक पूछा भी नहीं गया है और ऐसे वो सिलेबस में मेंशन भी नहीं है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। PALA ART AND ARCHITECTURE के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मैं पूरी स्लाइड्स को पढ़ूँगा नहीं, क्योंकि अगर मैं पूरा स्लाइड्स के हर एक लाइन को पढ़ूँगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा और उसका कोई सीन नहीं बनता है फ्रेंड्स। मैं आपको एक ओवरव्यू देता हूँ कि क्या था PALA ART AND ARCHITECTURE के बारे में, और आप ऐसा करना कि पूरे स्लाइड्स को रोक रोक कर खुद पढ़ना और समझना और उसका नोट्स बना लेना फ्रेंड्स। ओके, तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। शुरू करने से पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं फ्रेंड्स कि पाला डायनेस्टी कब से कब तक रूल किया। पाला डायनेस्टी फ्रेंड्स अठारहवीं शताब्दी, आठवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी से, मतलब आफ्टर सेंचुरी, मतलब अठारहवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी एडी तक रूल किया था। ये जो रूल करने का जो इसका रीजन था वो उत्तर प्रदेश भी था, बंगाल भी था, उड़ीसा भी था और बिहार भी था। उत्तर प्रदेश में ईस्टर्न उत्तर प्रदेश था उसको कह सकते हैं, मतलब वेस्टर्न उत्तर प्रदेश नहीं था, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में था, बिहार था, बंगाल था, उड़ीसा था। उसके बाद development of the art and architecture था वो फुल फ्लेज्ड मैनर में गुप्ता और मौर्य के बाद अगर किसी भी गुप्ता और मौर्य, पहले मौर्य हुआ, उसके बाद गुप्ता हुआ, उसके बाद अगर किसी भी रूलर के द्वारा फुल फ्लेज्ड मैनर में कैरी आउट किया गया तो पाला रूलर था फ्रेंड्स। उसके बाद पाला ने बहुत प्रकार के आर्ट एंड आर्किटेक्चर्स का अचीवमेंट्स प्राप्त किया। उन्होंने स्कल्पचर्स में, टेराकोटा में, पेंटिंग्स में, वॉल पेंटिंग्स में, भित्ति चित्र में, टेम्पल्स में, इन सब चीज़ों में उन्हें महारत हासिल था और एक तरह से कहते हैं, कह सकते हैं कि डिस्टिंक्टिव अचीवमेंट्स हासिल किया उन्होंने। पाला मेनली बुद्धिस्ट रूलर थे फ्रेंड्स। पाला कौन थे? मेनली बुद्धिस्ट रूलर थे। ये फ्रेंड्स इंट्रोडक्शन हो गया। आगे चलते हैं इनके प्रकार के बारे में कि कितने प्रकार के आर्ट एंड आर्किटेक्चर्स थे। Main features of art and architectures. Pala के आर्ट एंड आर्किटेक्चर्स में किस किस चीज़ को इंक्लूड किया था पाला ने? तो फ्रेंड्स पहला में तो आर्किटेक्चर्स है। अब आर्किटेक्चर्स में उसके स्थापत्य कला के बारे में पढ़ेंगे कि जो बिल्डिंग्स बनाया था, बिहाराज बनाया था, टेम्पल्स बनाया था, इन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे कि वो क्या बनाया था, या फिर कोई मतलब कॉलेज का निर्माण करवाया था, या फिर इन सब चीज़ों के बारे में निर्माण करवाया था, वो आर्किटेक्चर्स में आ जाएगा। फिर टेराकोटा फिगरीन्स के बारे में पढ़ेंगे फ्रेंड्स, टेराकोटा फिगरीन्स क्या होता था, किस प्रकार से बनाया जाता था, कास्ट मेथड क्या था, कास्टिंग मेथड्स क्या था। उसके बाद पेंटिंग्स के बारे में पढ़ेंगे फ्रेंड्स। तो पेंटिंग्स दो प्रकार का था फ्रेंड्स, एक मिनिएचर पेंटिंग था और दूसरा वॉल पेंटिंग था friends. Wall painting mainly wall पे बनाया जाता है और मिनिएचर्स के बारे में आप लोगों को बताते हैं आगे। स्कल्पचर्स के बारे में पढ़ें फ्रेंड्स पढ़ेंगे, फिर टेम्पल्स के बारे में पढ़ेंगे और फिर भित्ति चित्र है। तो ये मतलब छः चीज़ है, architectures, terracotta figurines, paintings, sculptures, temples और भित्ति चित्र। मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि जो पाला का art एंड आर्किटेक्चर्स है उसको छः पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, एक एक करके हम लोग थोड़ा देखते हैं आगे चलकर। आगे है फ्रेंड्स आर्किटेक्चर्स, मतलब पाला के काल में बहुत सारा बिहाराज, स्तूप, चैत्य और टेम्पल एंड फोर्ट्स बनाए गए थे। उसमें से जो ज़्यादातर आर्किटेक्चर्स था वो रिलीजियस था, और जो पहले 200 वर्ष का जो पाला का रूल था वो एक तरह से बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर से डोमिनेटेड था। क्या था मतलब पाला ने कितने 800 से लेकर 1200 ईस्वी तक राज किया। कब से कब तक? 800 से लेकर 1200 ईस्वी तक, मतलब 800 AD to 1200 AD तक राज किया, उसका मतलब डायनेस्टी चला। तो फर्स्ट जो एट टू टेन एडी तक का था, टेन हंड्रेड एडी तक का था, उसमें बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर्स पे वो ज़्यादा ध्यान आकर्षित किया है, फिर बुद्धिस्ट का आर्किटेक्चर ज़्यादा कंस्ट्रक्ट किया। उसके बाद दो साल बाद शुरू के first two hundred years dominated by Buddhist art and architecture, then last two hundred years was Hindu arts. उसके बाद लास्ट का टू हंड्रेड ईयर्स था वो हिंदू आर्ट से डोमिनेटेड था। मतलब पाला के जो शुरू के दो साल दो सौ वर्ष बुद्धिस्ट आर्ट्स में डोमिनेट डोमिनेंट था और लास्ट के दो दो सौ वर्ष हिंदू आर्ट से डोमिनेंट था फ्रेंड्स। आगे चलते हैं कि मतलब पाला का जो था बहुत सारा बिहाराज का निर्माण करवाया। तो नालंदा बिहाराज फ्रेंड्स, ये नालंदा बिहार का स्थापना पाला ने नहीं किया, इसको ध्यान रखिएगा। नालंदा बिहार का स्थापना गुप्ता पीरियड ने किया था, मतलब गुप्ता पीरियड का राजा कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा नालंदा बिहार का स्थापना किया गया था नालंदा में। लेकिन पैट्रोनेज जो था वो महा पाला के द्वारा भी इसको मिला था, ध्यान रखिएगा। हर्षा, पाला सभी ने इसको पैट्रोनेज दिया था नालंदा को। उसके बाद फ्रेंड्स चला विक्रम विक्रमशिला विहारा था, सोमपुरा विहारा था, तैरकुता विहारा था, देवी कोता विहारा था, पांडिता था, जगदल्ला था, जगदल्ला विहारा आर नोटेबल. ये सब प्लान्ड रेसिडेंशियल बिल्डिंग था फॉर मॉन्क्स। मतलब यहाँ जो बिहारा बनाया गया था एक तरह से ये प्लान्ड रेसिडेंशियल बिल्डिंग था, किसके लिए? मोंक के लिए। मोंक जो होते थे वो जैन या फिर बुद्धिस्ट के जो मोंक होते थे, जो एक तरह से सेज कह सकते हैं, अभी हिंदूज में जो सेज होते हैं मतलब साधु होते हैं, सॉरी फ्रेंड्स, उसी तरह बुद्धिस्ट में मोंक हुआ करते थे फ्रेंड्स। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, आर्किटेक्चर्स का ही पार्ट है।
Large number of manuscripts जो था वो पाम लीफ में बनाया जाता था, मतलब मैनुस्क्रिप्ट्स का निर्माण जो होता था वो पाम लीफ पे बनाया जाता था। और किससे रिलेट होता था वो सभी जो जितने भी मैनुस्क्रिप्ट्स होता था फ्रेंड्स वो बुद्धिस्ट थीम से रिलेटेड होता था और बुद्धा के इमेज के जो द्वारा होता था उसको रिप्रेजेंट किया जाता था या फिर डिपिक्ट्स किया जाता था। Sorry friends, centres which centre which also had workshop for the casting of bronze image. मतलब पाला ने ब्रॉन्ज इमेज के कास्टिंग्स के लिए भी सेंटर एस्टेब्लिश किया था, वर्कशॉप एस्टेब्लिश किया था। ब्रॉन्ज इमेज का जो कास्टिंग था एक तरह से कह सकते हैं ब्रॉन्ज इमेज का जो गुप्ता पीरियड था वो गोल्डन पीरियड था, लेकिन पालाज में भी ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज इमेज कास्टिंग एक तरह से पिक पे था फ्रेंड्स। उसके बाद सोमापुरा बिहार जो पहाड़पुर में था उसको वो क्रिएशन ऑफ धमा धर्मपाला था, मतलब इसको धर्मपाल ने क्रिएट किया था या फिर स्थापित किया था। एक तरह से one of the Buddha largest Buddhist vihara in Indian subcontinent. जो सोमापुरा बिहारा है फ्रेंड्स जो पहाड़पुर में, उसको धर्मपाल ने बनवाया था और एक तरह से सबसे बड़ा जो इंडियन सब कंटिनेंट में था वो इंडियन कंटिनेंट में सबसे बड़ा बिहारा, सबसे बिहारा, बारह बड़ा बिहारा में से एक बिहारा है। इसका जो आर्किटेक्चरल प्लान था फ्रेंड्स वो बहुत सारे कंट्रीज़ को, आर्किटेक्चरल प्लान्स के बहुत सारे कंट्रीज़ को प्रभावित किया, जैसे कि म्यांमार है, इंडोनेशिया है, इन सब कंट्री के आर्किटेक्चर प्लान, प्लान से प्रभावित था, एक तरह से कह सकते हैं इन्फ्लुएंसेज था। अब आगे का जो टॉपिक है फ्रेंड्स वो टेम्पल्स है, आर्किटेक्चर्स में हमने पढ़ लिया। Temples are known to express the local Vanga style. जो टेम्पल्स था फ्रेंड्स वो लोकल वंगा स्टाइल्स को रिप्रेजेंट करता था। ये वंगा स्टाइल्स टेम्पल्स का स्टाइल है जिसमें टेम्पल्स बनाया जाता है फ्रेंड्स। उसके बाद जो नौवीं शताब्दी थी, ninth century, Siddheshwara Mahadev temple barricade shows a tall curving shikhara, मतलब ऐसा टेम्पल बनता है फ्रेंड, आपको पता होगा ये टेम्पल हो गया और टेम्पल का ये जो रूफ है उसके बाद एक शिखर बनाया जाता है ऐसे, उसके बाद उसके ऊपर हाँ, शिखर बन गया फ्रेंड्स। ये शिखरा है जिसको शिख-, इसको शिखर बोलते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद क्रोन बाय लार्ज अमालाका, अब शिखरा के ऊ-, ऊपर जो फ्रेंड्स ऐसे कुछ रखते हैं उसको आ-, अमालाका बोलते हैं। An example curving shikhara crowned by large amalaka is an example of the early Pala styles. उसके बाद rock curve temple at Kahalgaon, rock curve का, रॉक कर्व जो टेम्पल है कहलगांव का फ्रेंड्स, जो नाइनटीन सेंचुरीज में बनाया गया था, वो एक तरह से ऐसा बोला जाता है कि gable vault roof characterised by the South Indian architectures. South Indian architecture से वो प्रभावित है और वहाँ के जो फीचर्स है गेबल्ड वॉल्ट रूफ, उसको वो अपने रॉक कर्व टेम्पल्स में डिपिक्ट किया है जो कहलगांव में है फ्रेंड्स। इसको याद रखिएगा, कहलगांव भागलपुर में है, कहाँ है? भागलपुर में कहलगांव है फ्रेंड्स, जो बिहार में पड़ता है। आगे टेराकोटा पे चलते हैं, टेराकोटा फिगरीन्स पे फ्रेंड्स।
अब कहता है कि जो art artistics and beautiful forms of terracotta were developed during the Pala periods. This art was developed for the purpose of decorations under this form of such a statue are made on the walls which depict scene from the religious and general lifestyles. जो टेराकोटा का जो आर्टिस्टिक्स ब्यूटीफुल फॉर्म्स था, मतलब सबसे सुंदर कलात्मक सुंदरता जो था वो पाला पीरियड में डेवलप हुआ। और इसका जो टेराकोटा का जो मेन पर्पस था वो डेकोरेशन पर्पस के लिए था। क्या था? डेकोरेशन पर्पस के लिए था, डेवलप किया गया था। और बहुत प्रकार के स्टैचू मूर्तियाँ बनाई जाती थी, दीवार पे बनाई जाती थी। किस पे बनाई जाती थी? Are made on wall and which depict scenes from the religious and general life styles. मतलब धार्मिक और सामान्य जीवन का जो गतिविधियाँ होती है उसको रिप्रेजेंट किया जाता था। जैसे नृत्य करता हुआ या फिर शॉपिंग का सीन, मतलब एक तरह बाजार हाट, या फिर भगवान प्रवचन देते हुए, साधु प्रवचन देते हुए, पूजा करते हुए, इन इस टाइप का जो सीन था, रिलीजियस सीन या फिर डेली लाइफ का सीन, वो फिर उन सब चीज़ों को वॉल पे रिप्रेजेंट किया जाता था टेराकोटा के द्वारा फ्रेंड्स। अब terracotta plaques recovered from Paharpur amply demonstrate the excellence of the art in the Pala periods. Terracotta का एक प्लेक जो पहाड़पुर से रिकवर्ड किया गया फ्रेंड्स, पहाड़पुर नालंदा में पाया जाता है, amply demonstrate the excellence of the art in the Pala periods, जो पाला पीरियड्स के आर्ट्स को बहुत ही ज़्यादा डिमोनेस्ट्रेट करता है, मतलब हाईली डिमोनेस्ट्रेट करता है, मतलब सबसे ज़्यादा वो पाला पीरियड के आर्ट से ही प्रभावित था। उसके बाद बुद्धा के इमेज के साथ साथ विष्णु, बराह, सन और हनुमान वाल ऑल्सो फाउंड। मतलब जो टेराकोटा था वो बुद्धा इमेज के लिए तो पार्टिकुलरली बनाया ही जाता था फ्रेंड्स, लेकिन उसके अलावा सन के लिए, फिर बुद्ध, विष्णु के लिए, बराह के लिए, हनुमान के लिए भी बनाया जाता था। इस प्रकार की भी मूर्तियाँ पाई गई है फ्रेंड्स। आगे देखते हैं फ्रेंड्स स्कल्पचर्स में। उसके बाद कहता है कि जो the Gupta tradition of sculptures art attained a new height under the patronage of Pala rulers. The art incorporated a lot of local characteristics in a Bengal under the Palas and it continued right up to the end of 18th century. जो गुप्ता पीरियड का जो ट्रेडिशनल स्कल्पचर था, स्कल्पचर का स्कल्पचर आर्ट था, वो एक न्यू हाइट पाला पीरियड्स के अंदर पाया, मतलब एक न्यू ऊंचाई तक पहुंच गया। जो गुप्ता का स्कल्पचर था फ्रेंड्स, जो गुप्ता के पीरियड में स्कल्पचर्स था, वो पाला के पीरियड में एक नई हाइट पे पहुंच गई, एक नई ऊंचाई पे पहुंच गई, मतलब बहुत ही ज़्यादा डेवलपमेंट पाला के पीरियड में हुआ। उसके बाद जो ये आर्ट्स को इनकॉर्पोरेट किया था उसमें एक बहुत सारा लोकल कैरेक्टरिस्टिक्स, pala periods में कंटिन्यू रहा कब तक? बारहवीं शताब्दी तक friends. The sculptures of the stone and bronze were constructed in the large number mostly in monastic sites of Nalanda, Bodh Gaya etc. अब कहता है कि जो स्कल्पचर जो स्टोन का sculpture and bronze were constructure, मतलब जो स्कल्पचर्स बनाया जाता था फ्रेंड्स वो पत्थर और ब्रोंज, ब्रोंज होता था, ब्रोंज मेटल है फ्रेंड्स, पत्थर और ब्रोंज के बनाए जाते थे। और जो ये अधिक, ये ज़्यादा से ज़्यादा स्कल्पचर्स उस साइड मतलब मोनेस्टिक, मतलब जहाँ मोनेस्ट्रीज थी, जहाँ बिहाराज थी, मोनेस्ट्रीज मतलब जहाँ मॉन्क रहते हैं, कौन रहते हैं? मॉन्क मतलब जो साधु महात्मा जहाँ बुद्ध, बुद्धिस्ट मॉन्क रहते थे, उसी के साइड, उसी के साइट्स के आसपास इस प्रकार की स्कल्पचर्स ज़्यादातर पाई गई है फ्रेंड्स। वो साइट्स ज़्यादातर नालंदा में है, बोध गया में है, इन सब जगहों पे, क्योंकि आपको पता होगा कि गया में भी बोध विहार है, नालंदा में भी, गया में सॉरी बौद्ध मंदिर है, उसके बाद बुद्धिस्ट मंदिर है, और नालंदा में बौद्ध बौद्ध विहारा था फ्रेंड्स, जहाँ नालंदा विहारा के नाम से फेमस है friends. Most of the sculpture drew their inspiration from the Buddhism. अब जितने भी स्कल्पचर्स बनाए गए थे उसमें से मैक्सिमम स्कल्पचर जो था वो मतलब बुद्धिज्म से प्रभावित था, बुद्धिज्म से प्रभावित था। और ये कहता है कि बुद्धा के गॉड्स, मतलब apart from the Buddha's sculptures of gods and goddess of Hindu dharma like Surya, Buddha के अलावा जो बुद्ध, बुद्धिज्म से रिलेटेड जितने भी गॉड एंड गॉडेस थे, उसके अलावा हिंदू, हिंदुज्म के गॉड्स एंड गॉडेस को भी रिप्रेजेंट किया गया स्कल्पचर्स के through. Apart from the Buddha sculptures of god and goddess of Hindus dharma like Surya, Vishnu, Ganesh etc were constructed. मतलब बुद्धा के भगवान के अलावा भी हिंदू के भगवान को भी इनके स्कल्पचर्स के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया फ्रेंड्स। अगले स्लाइड्स पे चलते हैं फ्रेंड्स, आगे देखते हैं। The finest sculptures included female, female bust, two standing Avalokiteshvara image from Nalanda. सबसे फाइनेस्ट, सबसे सुंदर जो स्कल्पचर्स था उसमें एक फीमेल बस्ट फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि स्कल्पचर जैसे कि पाई गई है जिसमें से फीमेल का अपर पार्ट से सिर्फ शो करता है फ्रेंड्स, जिसमें से उसका ऊपर मतलब हेड हो जाएगा, नोज हो जाएगा, फिर पूरा फेस का कवर हो जाएगा, ऊपर में फ्रेंड्स उसका जो ब्रेस्ट का सीन हो जाएगा, फिर अपर न्यूड पार्ट्स को ही शो करवा रहा है फ्रेंड्स। उसके बाद अवलोकितेश्वरा जो बुद्धा का इमेज है उसको शो करवा रहा है जो नालंदा से पाया गया है फ्रेंड्स। जो इसको ये सब फाइनेस्ट, ये सब फाइनेस्ट स्कल्पचर्स का उदाहरण है। कौन सा, कौन सा फाइनेस्ट का स्कल्पचर्स का उदाहरण है फ्रेंड्स? फीमेल बस्ट, उसके बाद अवलोकितेश्वरा का जो स्कल्पचर है, इसे फाइनेस्ट एग्जाम्पल ऑफ स्कल्पचर्स। उसके बाद बुद्धिस्ट स्कल्पचर जो है फ्रेंड्स, एक तरह से ब्लैक स्लैब और लोटस सीट Supported by lines, मतलब इस प्रकार की चीज़ों से ज़्यादा प्रभावित और मतलब फेमस है। The Buddhist sculpture is characterized by prominent and elaborately carved black slab and lotus seat frequently supported by lions. Means मतलब ब्लैक स्लैब जो था उससे और लोटस सीट जो था, इन सब चीज़ों के यूज करके ज़्यादा से ज़्यादा बुद्धिस्ट स्कल्पचर्स बनाया गया फ्रेंड्स। उसके बाद कहता है कि frontal parts of the body have been shown in the sculptures, मतलब जनरली जो सिर्फ आगे की ही पार्ट्स को दिखाया गया है, आगे की ही पार्ट्स को ज़्यादा सुंदर से कार्व आउट किया गया है। जैसे कि अब ये जो एक मैन का फिगर बनाया है फ्रेंड्स, तो मैन के जो फिगर में जितने भी हेड हो गया, नोज हो गया, या फिर ईयर हो गया, आईज हो गया, अगर इसको मतलब सिर्फ इसी को सुंदर सुंदर तरीके से बनाया गया, बैक साइड्स को नहीं बनाया गया सुंदर तरीके से। यही चीज़ दिखाया गया है कि generally only frontal parts of the body shown in the sculptures, पीछे का जो पार्ट्स है उसको डेकोरेट या फिर डिटेल्ड फॉर्म्स में नहीं दिखाया गया फ्रेंड्स। उसके बाद कहता है due to influences of Tantrism the sculptures of god were given different touches like that of female animal. अब पाला रूलर में फ्रेंड्स, क्योंकि उस एरिया में हुआ जहाँ तांत्रिज्म का ज़्यादा प्रभाव था, अभी भी देखते हैं असम में कामाख्या हो गया, बंगाल हो गया, ये सब तांत्रिज्म्स के प्रभाव में या फिर आज भी ये सुपरस्टिशंस वहाँ पाई जाती हैं फ्रेंड्स। तो उस समय भी इस प्रकार का सुपरस्टिशंस था तांत्रिज्म, तो वो इसका प्रभाव स्कल्पचर्स में भी पड़ा फ्रेंड्स। इसलिए फीमेल और एनिमल्स का ज़्यादा रिप्रेजेंटेशंस स्कल्पचर्स में देखा गया फ्रेंड्स। ओके, आगे देखते हैं फ्रेंड्स। अब ब्रोंज कास्टिंग मेथड जो था सबसे इंपॉर्टेंट स्कल्पचर्स मेथड था गुप्ता पीरियड में फ्रेंड्स, सॉरी पाला पीरियड्स में। Bronze casting methods was an important features of sculptures. अब ब्रोंज कास्टिंग मेथड में क्या होता है फ्रेंड्स, आप लोगों को एक सीधा सा एग्जांपल दूंगा मैं, क्योंकि जब दिवाली के दिन होते थे ना फ्रेंड्स, हम लोग जनरली जब गांव में रहते थे दिवाली के दिन में, मतलब वो जब रात में जब दिवाली के दिन में जो मोमबत्तियाँ जलाई जाती है, तो मोमबत्तियों को उठाओ और फिर सुबह में मतलब आग पे उसको थोड़ा सा गर्म करो किसी भी बीकर में लेकर, और जब वो मोमबत्तियाँ बिल्कुल मेल्ट हो जाती है लिक्विड फॉर्म में, तब मतलब हम लोग ऐसे एक विजल लेते थे, नली टाइप का जो होता था, और उसमें मोमबत्तियों को डालते थे और फिर विजल को खोलते थे, मतलब ठंडा होने के बाद खोलते थे तो विजल मोमबत्ती बना देती थी। मतलब मोमबत्ती का एक शेप का था एक फ्रेम जिसको बोलते हैं फ्रेंड्स, फार्मा जिसको बोलते हैं हिंदी में, साचा लिए और इसमें साचा ऊपर से ओपन रहता था, उसमें डाले और डालने के बाद ये मोमबत्तियाँ बना देती थी फ्रेंड्स। तो सेम प्रकार जो मोमबत्ती बनाने का जो प्रक्रिया होता है कि कोई भी पाइप लो, उसमें मोम जो पिघला हुआ वो डालो और फिर पाइप को हटाकर खोल कर हटा दो, तो फिर वो जो मोमबत्तियाँ बन जाएगी। वही मेथड ब्रॉन्ज कास्टिंग में यूज किया जाता है कि मतलब ब्रॉन्ज को बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में पिघलाया जाता है, उसके बाद उसकी जिस प्रकार का स्कल्पचर्स बनाना है उस प्रकार के सांचे में उसको गिराओ और फिर उस सांचे को हटा लो। इसके लिए फ्रेंड्स वैक्स कोटिंग का भी यूज करते हैं। जनरली वैक्स का ही उस प्रकार का स्कल्पचर्स बनाया जाता है, क्योंकि जब वैक्स को रिमूव करना ईजिली आसान हो जाता है, रिमूव करना ईजिली हो जाता है और ईजिली वैक्स रिमूव हो जाता है। माना कि वैक्स की थोड़ा सा बर्बादी होगी, लेकिन मतलब वैक्स मतलब मोम फ्रेंड्स, उसी प्रकार का मतलब उसी के लिए मोम का ही इस्तेमाल एक तरह से कास्टिंग के रूप में किया जाता है फ्रेंड्स। उसके बाद कहता है कि artistic beauty cut of the stone sculptures also, मतलब जो स्टोन, स्टोन स्कल्पचर्स था उसमें जो कलात्मकता सुंदर, जो कला की सुंदरता थी वो ज़्यादा से ज़्यादा ब्लैक बसाल्ट स्टोन्स की वजह से पाई गई और उसको दिखाया गया फ्रेंड्स। उसके बाद Pala styles marked by slim graceful figures, elaborated jewellery and conventional decorations, मतलब इतना सुंदर फिगर बनाया गया फ्रेंड्स जिसमें कि मतलब एक ग्रेसफुल फिगर्स था, जैसे कि अब उसमें ज्वेलरी को भी एलोबरेट किया गया है, कन्वेंशनल डेकोरेशन जो था, जो महिलाएँ की श्रृंगार होती थी, ईयर रिंग्स, नोज रिंग्स, उसके बाद नेकलेस, फिर कंगन, इस प्रकार की चीज़ों को दिखाया गया है, उसको अच्छे से सुंदर तरीके से बनाया गया है फ्रेंड्स। मतलब हर एक बिंदु पे ध्यान रखा गया है। आई के आईब्रोज बनाए गए हैं, नोज़ में नोज़ पिन के लिए जगह बनाई गई, ईयर, ईयर रिंग्स के लिए बनाई गई है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार की जो चीज़ें हैं उन सब चीज़ों को दिखाया गया friends. Okay friends, sorry friends, ये कहाँ चली गई ARCHITECTURES? ARCHITECTURES में हम लोग थे, टेराकोटा फिगरेंस में थे, स्कल्पचर हो गया था या इस पे थे फ्रेंड्स। उसके बाद कहता है friends, the main features of the Pala sculpture is their free flowing movements. Almost all the figures of figures are similar sizes and carved out of the grayish, grayish and white spotted sandstones. तो जो मेन फीचर्स था पाला स्कल्पचर्स का वो फ्री फ्लोइंग मूवमेंट था, मतलब ऐसा कुछ नहीं था कि किसी पार्टिकुलर फिगर्स पे ध्यान देना, मतलब जो फिगर्स बना रहे हैं उसमें फ्री फ्लोइंग मूवमेंट्स होता था कि हर एक चीज़ पे ध्यान रखना है, किसी एक पार्ट्स को नहीं, हर एक पार्ट्स को उब-, मतलब एक ठीक रूप से देना है और ठीक से दिखाना है। उसके बाद आगे पेंटिंग्स का है फ्रेंड्स। अब पेंटिंग्स में the earlier example of mini miniature painting in India exist in the form of the illustrations to the religious context, religious text on the Buddhist Buddhism executed under Palas and the eastern India. जो earliest form of the miniature painting का था फ्रेंड्स, वो एक तरह से कह रहा है कि जो बुद्धिज्म था पाला रूल के अंदर जो ईस्टर्न इंडिया में पाया जाता है वही रिप्रेजेंट किया था friends. Form of illustration to the religious text होता, मतलब रिलीजियस टेक्स्ट, एक तरह से मिनिएचर पेंटिंग जो पाम लीफ पे बनाया जाता था उसमें बुद्धाज का ही सरमन्स लिखा जाता था या बुद्धाज का ही चित्र बनाया जाता था फ्रेंड्स, इस प्रकार का चित्र बनाया जाता था जो मिनिएचर पेंटिंग्स को रिप्रेजेंट करता था। There are two types of paintings, एक मैनुस्क्रिप्ट्स है फ्रेंड्स, हाँ manuscripts and wall paintings.
मैन्यूस्क्रिप्ट्स में क्या है friends, manuscripts written on the palm leaves. Miniature paintings friends छोटे छोटे पेंटिंग्स होते हैं, पत्ते पे बनाई जाती है, फिर किसी छोटे छोटे चीज़ों पे बनाई जाती है, उसे मिनिएचर पेंटिंग्स कहते हैं। इसमें कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं होता है, बहुत बड़ा चीज़ों को नहीं दिखाया जाता है। ओके, जो वॉल में एक छोटे छोटे पेंटिंग्स बनाकर लगाए जाते हैं उसको मिनिएचर पेंटिंग, या फिर छोटे छोटे जगहों पे बनाते हैं उसको मिनिएचर पेंटिंग्स कहते हैं। Manuscripts were written on palm leaves in this paintings scene of life, मतलब जो मनुस्क्रिप्ट्स था फ्रेंड्स वो पाम लिप्स पे लिखे जाते थे। उसके बाद, उसके बाद क्या, जो पेंटिंग का सीन होता था वो डेली लाइफ ऑफ बुद्धाज के बारे में बनाए जाते हैं। Several god and goddess of Mahayana sects, जो बुद्धाज के बारे में बनाया जाता था, मतलब बुद्धाज के लाइफ सीन्स को दर्शाया जाता था। उसके बाद अदर गॉड जो है महायाना, महायाना सेक्ट्स का, जो बुद्धिस्ट मतलब बुद्धिज्म का ही सेक्ट है महान, महायाना और हीनयाना, तो उसके बारे में दर्शाया जाता था friends. The impact of Tantrism on this paintings are easily visible, मतलब तांत्रिज्म का भी इम्पैक्ट पड़ा था क्योंकि पाला बंगाल और उड़ीसा के आसपास ही डेवलप हुआ, उस वजह से फ्रेंड्स। रेड ब्लू ब्लैक मतलब लाल, नीला, काला और वाइट कलर्स जनरली यूज किया जाता था पेंटिंग्स में। पाला पेंटिंग्स जो था फ्रेंड्स वो साइनस लाइन के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता था और delicate and nervous lines, sensuous elegances, linear decorative, मतलब एक तरह से जो मिनिएचर्स पेंटिंग बनाया जाता था उसमें एक मतलब रिप्रेजेंटेशन करता था, जैसे कि चलो ठीक है एक आदमी का बनाना है तो ऐसे डंडा बना दिया, ऐसे कर दिया, ऐसे कर दिया था, उस प्रकार का लीनियर रिप्रेजेंटेटिव होता था। And decorative accent and subdued tones of the colours, और कलर भर भर के, कलर भर भर के उसके सुंदरता को बनाया जाता था friends. It is, it is a naturalistic style in which resembles the idea of forms of the contemporary bronze and stone sculpture and reflect the some feelings of the classical art of Ajanta sensuous. उसके बाद bias and of the art of the eastern India. एक तरह से कह रहा है कि जो नेचुरलिस्टिक स्टाइल था पेंटिंग का उस चीज़ को दर्शाता था, और आइडियल फॉर्म जो कंटेम्प्रेरी ब्रॉन्ज एज का था स्टोन स्कल्पचर्स का उसको रिफ्लेक्ट करता था, और कुछ फीलिंग्स तो क्लासिकल art ऑफ अजंता का था, उस चीज़ों का भी जो प्रभाव जो था वो पाला पेंटिंग्स के द्वारा दिखा फ्रेंड्स। ओके, चलते हैं आगे फ्रेंड्स, आगे के स्लाइड्स पे। वॉल पेंटिंग्स का काम था कि फ्रेंड्स वो दीवार में डेकोरेट करना। Wall paintings has been found in Sarda, Shraddha and Sarai Sthal in Nalanda districts. यहाँ पाया गया था फ्रेंड्स, श्रद्धा और सराय स्थल नालंदा डिस्ट्रिक्ट्स में पाया गया था। At the bottom of platform made of the granite stones, flowers, geometric shapes, images of the animals, hunt and wonders. मतलब वॉल पेंटिंग का मेनली काम था वॉल को डेकोरेट करना, जिसपे से इमेजेस बनाए जाते हैं, ज्योमेट्रिक शेप्स बनाए जाते थे। Animals and humans are also found, इस प्रकार की इमेज वहाँ बनाई जाती थी फ्रेंड्स।
Reason for decline friends, अब रीज़न फॉर डिक्लाइन क्या था, डिक्लाइन के कारण पढ़ लेते हैं। अब जब Pala art come to sudden end after the destruction of Buddhist monasteries at the hands of the Muslim invaded invaders in the first half of the thirteenth century. जब तेरहवीं शताब्दी में जब बख्तियार इब्न खिलजी ने हमला किया था बिहार पे, तो PALA ART का डिक्लाइन डिक्लाइनेशन शुरू हो गया था मुस्लिम आक्रमण के वजह से, क्योंकि उन्होंने बिहार को मतलब जला दिया या फिर जितने भी बुद्धिस्ट चीज़ था उसको नष्ट कर दिया, तो उस वजह से PALA ARTS पे बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचा और हानि पहुंचा और वो धीरे धीरे डिक्लाइन हो गया। Some of the monks and artist escaped and fled to Nepal. कुछ तो मोंक और जो कलाकार थे वो नेपाल चले गए मुस्लिम के आक्रमण के वजह से। उसके बाद Rampala was the last strong Pala ruler. After his death a rebellion broke out in Kamrupa during his son Kumarpala's reign. जब रामपाला जो लास्ट लास्ट पाला रूलर था उसके काल में काम कामरूपा, ये कामरूपा आसाम में पाया जाता था फ्रेंड्स, उस समय वहाँ रिवेलियन ब्रोक आउट हो गया, और जिसके वजह से जो art art and artist art पे जो था ज़्यादा ज़्यादा फोकस वो लोग नहीं कर पाए। और ये भी कारण है कि भी आगे का जो रूलर था या फिर आगे का जो डायनेस्टी का रूलर था वो उतना ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं था आर्ट्स एंड ARCHITECTURES में, जिसके वजह से उसका डिक्लाइन हो गया फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये जो था हमने एक बार PALA ART and ARCHITECTURES को पढ़ लिया फ्रेंड्स। BPSC का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक था सिक्सटी फिफ्थ में, जो पूछा भी गया था फ्रेंड्स सिक्सटी फिफ्थ BPSC में। और सिक्सटी सिक्स के लिए इतना इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि पेन अगर आपको करना होगा उसका आंसर्स तैयार करना होगा तो आप पटना कलाम और मौर्य कलाम को तैयार कर लेना, क्योंकि ये तो पूछा ही गया है सिक्सटी फिफ्थ में, तो इसके आने की संभावना ना के बराबर है, क्योंकि क्वेश्चन मतलब अल्टरनेट ईयर में रिपीट नहीं होता है, कंटिन्यूस ईयर में रिपीट नहीं होता, अल्टरनेट ईयर में रिपीट होने के चांसेस ज़्यादा है फ्रेंड्स फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स ये ART AND ARCHITECTURES का पार्ट्स हमारा कवर हो, हो गया है। आगे से हम मॉडर्न हिस्ट्री का वीडियोज़ लेकर आएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियोज़ हमारा देखते रहिए, हमारे चैनल पे बने रहिए। प्लीज़ हमारे वीडियोज़ को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स, और वीडियोज़ को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें जिनसे उनको भी हेल्प मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए धन्यवाद।